काली घटाएँ, ठंडी हवाएँ, हल्की हल्की पानी की बौछारें, चहचहाती हुई चिड़ियाँ, लहराते हुए पेड़ पौधे, सब कुछ कितना खुश होता है MONSOON के टाइम में। बारिश का सीज़न होता ही ऐसा। इसके साथ अगर गर्मा गर्म चाय पकौड़े मिल जाएँ तो भाई वाह वाह, क्या बात है, चार चाँद ही लग जाएँगे इस मौसम में। पर्सनली मुझे बारिश का मौसम, MONSOON का मौसम बहुत अच्छा लगता है। ना ज़्यादा ठंडी ना ज़्यादा गर्मी, सब कुछ इतना प्लेजेंट, वेदर इतना प्लेजेंट, कहीं पे भी कभी भी निकल जाओ। बट MONSOON के साथ हमारा घर भी कुछ चीज़ें डिमांड करता है, एक्स्ट्रा केयर डिमांड करता है, जिसके लिए हमें तैयार रहना चाहिए और अपने घर को MONSOON रेडी करना चाहिए। सो, चलिए आज के वीडियो में यही 25 होम मेकिंग MONSOON hacks देख लेते हैं, क्विक टिप्स एंड ट्रिक्स देख लेते हैं कैसे आप अपने घर को हैप्पी एंड कन्वीनियंट रख सकते हैं during this monsoon season. With monsoon being in full swing, चलिए देखते हैं ये 25 home making tips and tricks जिससे आप अपना घर, अपनी किचन खुश रख सकते हैं MONSOON के टाइम में। बहुत ईजी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, न्यू ही होंगे बिकॉज चैनल ही नया है, सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आप ऐसे कौन से tips and tricks monsoon season में यूज़ करते हैं अपना काम आसान करने के लिए। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hometweak चैनल पे, जहां पे हम बात करते हैं घर और किचन से जुड़ी कुछ ऐसे स्मार्ट टिप्स एंड ट्रिक्स की जो हमारा काम आसान बनाते हैं। बारिश के मौसम के साथ सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो आती है वो आती है वुडन फर्नीचर के साथ। मॉइस्चर बहुत ज़्यादा हो जाता है बारिश के मौसम में, सो वुडन फर्नीचर का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ड्यूरिंग MONSOON सीज़न सबसे पहला काम मेरा ये होता है घर पे कि अगर मैंने कोई प्लास्टिक Table Cover या प्लास्टिक मैट बिछाया हुआ है, मैं सबसे पहले उसको चेंज करके क्लॉथ कवर बिछाती हूँ। ये सेंटर टेबल मेरा खुद का DIY किया हुआ है, इसको मैंने दो साल पहले किया था DIY एंड अभी तक it is going great and strong. So the reason I use fabric covers is इससे जो हमारा फर्नीचर होता है वो ब्रीदेबल रहता है, अंदर फंगस की प्रॉब्लम नहीं आती, मॉइस्चर से वुड फूलने की प्रॉब्लम नहीं आती है। And I keep my centre table the minimalist. यहाँ पे मैंने आइकिया का Plant Pot लिया है जिसमें मैं टीवी रिमोट डाल रही हूँ, साथ में टेबल कोस्टर्स भी डाल रही हूँ एंड नीचे मैंने कॉर्क टेबल कोस्टर यूज़ किया सो दैट इन केस अगर मुझे कुछ गर्म टेबल पे रखना पड़े so it is handy.
D.
Monsoon is the best time to try out gardening. अगर आप गार्डनिंग में कभी भी सक्सेसफुल नहीं हुए हैं then try it in monsoon and you will have hundred percent sure surety success. यहाँ पे मैं मेथी लगा रही हूँ एंड मेथी के दाने पहले मैंने रात को भिगोए हैं, देन उसके बाद नेक्स्ट डे ओवरनाइट सोक करने के बाद मैंने मेथी गमले में लगा दी है and guys the result is awesome. उसको मैंने ढक के भी रखा है बिकॉज यहाँ पे आप देख रहे हो हवा बहुत तेज़ है and this is the result after three days.
And now I am going to show you the ये मैं यहाँ पे ढकने वाली हूँ इस कपड़े से and this is the result after one week it is growing really good actually बड़े वाले पॉट की मेथी अच्छे से हो रही है, छोटे वाले की थोड़ी कम ग्रोथ है। बारिश के टाइम में हवा में मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है। मॉइस्चर कंटेंट होने की वजह से आप जो भी ग्रो करना चाहते हो बहुत अच्छे से ग्रो होता है। सो, इस टाइम में अगर आपका कोई बड़ा प्लांट है जिसमें न्यू शूट्स निकल रहे हैं आप वो शूट्स एक न्यू पॉट में प्लांट कर सकते बहुत अच्छे से उनकी रूटिंग होगी और साथ में वो ग्रो भी बहुत जल्दी करेंगे। ट्राई ऑल your gardening के ideas which you have to do in monsoon. Also इसी के साथ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने इंडोर प्लांट्स का भी ध्यान दें। इंडोर प्लांट्स अगर आपके ग्रो अच्छे नहीं हो रहे हैं, मर जाते हैं, बारिश के टाइम में उनको रेन वाटर में रखिए। Rain water is a bliss for them बहुत अच्छे से फलेंगे, फूलेंगे। ठंडी हवाएँ, जो नमी वाली ठंडी हवाएँ हैं, उनको मिलेंगी तो वो बहुत अच्छे से फलेंगे, फूलेंगे। और रेन वाटर में बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होते हैं जिनसे प्लांट्स बहुत खुश रहते हैं, अच्छे से हेल्दी ग्रो करते हैं। कीड़े भी होंगे तो वो भी धुल जाएँगे। सो, अपने इंडोर प्लांट्स को बाहर निकाल के रखिए, एटलीस्ट हफ्ते में दो बार ही रखिए। रेन वाटर उन पर अच्छे से पड़ने दीजिए। काले बादल, ग्रे क्लाउड्स देख के हम सबको खुशी तो होती है यार, बरसने वाले हैं, बट इसके साथ जो प्रॉब्लम आती है ना MONSOON टाइम में, इसकी कमरा हमारा डार्क हो जाता है। हम जैसे ही बालकनियाँ या खिड़कियाँ बंद करते हैं, पर्दा आगे करते हैं, तो अंदर बहुत ज़्यादा एकदम से डार्क हो जाता है, हमें लाइट्स ऑन करनी पड़ती है। आर्टिफिशियल लाइट तो ठीक है, अगर सनसेट हो गया it's okay, but natural light is the best light. घर में काफ़ी ज़्यादा हीलिंग प्रॉपर्टीज़ भी लाती हैं। सो इसके लिए आपको अपने पास एक set of light colour curtains रखना है। लाइक यहाँ पे मैं अपने Curtains चेंज करके ऑफ वाइट Curtains लगाने वाली हूँ, जिससे कि कमरे में थोड़ी सी रोशनी अच्छी रहे, नेचुरल लाइट कमरे में आती रहे। एंड ट्रस्ट मी, आपका कमरा बिल्कुल चेंज हो जाएगा अगर आप सिर्फ एक Curtains ही अपने कमरे के चेंज करते हैं। बहुत ज़्यादा एक ह्यूज डिफरेंस लगता है एंड लाइट कलर से तो कमरा और ज़्यादा बड़ा लगने लग जाता है, एरी लगने लग जाता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मेरे Curtains जो हैं काफ़ी पुराने हो चुके हैं। इनके ऊपर एक लाइनिंग में ना आईलिड्स में एक बुकरम लगी होती है, वो धुल धुला के सब इस तरीके के हो गए कि ये बिल्कुल फ्लैट हो चुका है, इसमें कोई बाउंस नहीं रहा है Curtains में। सो, यहाँ पे मैं आपके साथ एक हैक शेयर करने वाली हूँ। ये हैक शॉर्ट वीडियोस में आपको मिलेगा। इसमें लिटरली फॉल आया है, बहुत अच्छा फॉल आया है एंड मेरे जो Curtains हैं बिल्कुल नए जैसे हो गए हैं। I don't have to actually buy a new set of curtains जो मैं सोच रही थी, अब ज़रूरत नहीं है लेने की। आफ्टर this hack आपके कितने भी पतले Curtains हों वो इस तरीके से ही फॉल करेंगे एंड अगर आप उनको सेंटर में से टाई भी कर देते हैं कर्टन टाई के साथ, देन ऑल्सो उनमें ये फॉल रहेगा। यहाँ पे मैं आपको बिफोर एंड आफ्टर दिखा रही हूँ। This is the before, this is after I have done the hack and यहाँ पे आप साइड बाय साइड कंपैरिजन देखो, बिफोर एंड आफ्टर कितना ह्यूज डिफरेंस लग रहा है। आई मीन कर्टन की लुक ही चेंज हो गई है बिल्कुल, साथ ही साथ रूम की लुक भी चेंज हो गई है बिकॉज Curtains चेंज हो गए हैं। Room is looking so much airy, so much big and full जो नेचुरल लाइट है अंदर आ रही है।
बारिश के टाइम एक चीज़ जो अच्छी हमें नहीं लगती है इस कीचड़। कीचड़ में जब जूते चप्पल सब गीले होते हैं और वही हम घर पे लेके आते हैं तो वो स्मेल भी क्रिएट करते हैं और जल्दी सूखते भी नहीं हैं। इसके लिए मैंने इस तरीके का एक Wire Rack रखा हुआ है जिसमें मैं जूते चप्पल सब बाहर बालकनी में हवा लगाने के लिए रख देती हूँ। इससे ये जल्दी ड्राई भी हो जाते हैं, इनमें कोई स्मेल भी नहीं आती है। जितने जूते चप्पल घर पे होते हैं सब मैं दिन के टाइम बाहर रख देती हूँ, बारिश आती है तो वापस अंदर रख लेती हूँ। हवा लगने से जूते ड्राई हो जाते हैं and then foot fungal infection या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने का डर भी नहीं होता है जो गीले जूतों से या चप्पल से हो सकता है। सो yes ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास इस तरीके की वायर बास्केट नहीं है तो आप जो बर्तन ड्राई करने का टोकरा होता है उसको भी यूज़ कर सकते हैं। एक एक्स्ट्रा टोकरा लेके रख लीजिए। मैं ये नहीं कह रही हूँ आप बर्तनों वाला टोकरा यूज़ करो because that will not be hygienic. Product links जितने भी पॉसिबल हैं मैं सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना मत भूलना। The next home making tip is going to be really helpful for you. And बारिशों के मौसम में क्या होता है ना, अगर कोई डैम्पनेस होती है, मॉइस्चर होती है, वो जल्दी ड्राई नहीं होती है। सो, ज़्यादा आप मॉप मत कीजिए and instead use vacuum cleaners. Vacuum cleaner से मिट्टी डस्ट वगैरह सब हट जाएगी, रोज़ रोज़ आपको मॉपिंग भी नहीं करनी पड़ेगी in case you don't have house help. Like मेरा घर जल्दी गंदा नहीं होता है, I just do vacuuming thrice in a week, mopping twice in a week. जिस दिन मैं वैक्यूमिंग नहीं कर रही हूँ उस दिन मैं मॉपिंग करती हूँ एंड जिस दिन मैं मॉपिंग नहीं कर रही हूँ उस दिन वैक्यूमिंग करती हूँ। इस तरीके से घर साफ़ रहता है, कीड़े भी नहीं होते हैं एंड डस्ट नहीं होती है। सो, ये वाला जो Vaccuum Cleaner है बहुत ज़्यादा इनएक्सपेंसिव है, मैं बोलूँगी बहुत ज़्यादा सस्ता मिलता है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा, चेक करना। जिनके घर में वुडन फ्लोरिंग है, वुडन लेमिनेट्स हैं, उनके लिए तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैक है। एंड जिनके घर में मार्बल है एंड टाइल फ्लोरिंग है वो भी ये हैक यूज़ कर सकते हैं, काम थोड़ा कम हो जाएगा। वुडन लेमिनेट्स और वुडन टाइल फ्लोरिंग में क्या होता है कि over the time due to usage इस तरीके से वो लेमिनेट्स एंड फ्लोरिंग फूलने लग जाती है, wear and tear, I mean इनकी लाइफ ज़्यादा नहीं होती है। सो, बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है वुडन फ्लोरिंग पे। लाइक लाइक, मेरा तो रेंटेड अपार्टमेंट है सो मैं कुछ कर नहीं सकती हूँ। आप यहाँ देख रहे हो कि इसकी स्कर्टिंग भी इवन फूल गई है, सो मुझे कारपेंटर को बुला के इसको थोड़ा ठुकवाना पड़ेगा। एंड फ्लोर तो खिड़कियों की साइड से फूल ही गया है। सो इस तरीके का अनइवन बम्प सा रहता है वुडन फ्लोरिंग में। ठीक है, एलिगेंट लगती है बट इसकी मेंटेनेंस काफ़ी ज़्यादा होती है। सो ड्यूरिंग MONSOON मुझे कुछ ज़्यादा ही ध्यान देना पड़ता है वुडन फ्लोरिंग पे, कहीं पे कुछ गीला ना रह जाए, ज़्यादा टाइम अगर वहाँ पे पानी गिरा रह गया तो वुडन फ्लोरिंग फूल सकती है, ये ध्यान देना पड़ता है। ज़्यादा टाइम पोचा ज़्यादा गीला नहीं लगना चाहिए, इसलिए आई प्रेफर यूजिंग वैक्यूम। और जब मैं पोछा करती हूँ तो I make sure कि पोछा मेरा बिल्कुल ड्राई है, ज़रा सी पंखे की हवा से फ्लोर फुल ड्राई हो जाएगा। सो, इस तरीके का मुझे ध्यान देना पड़ता है। आप अभी भी देख रहे हो ड्राइंग रूम में यहाँ पे कितने बम्प्स आपको दिख रहे होंगे, ये वुडन फ्लोरिंग का ड्रॉबैक है।
सिमिलरली टाइल फ्लोरिंग पे भी मुझे लगता है कि निशान स्क्रैचेस बहुत ज़्यादा विजिबल होते हैं। Marble flooring is rough and tough, जैसे मर्जी यूज़ करो। वुडन फ्लोरिंग पे स्क्रैचेस वगैरह ज़्यादा विजिबल नहीं होते अनलेस अनटिल बहुत ज़्यादा हार्ड स्क्रैचेस हों, वो विजिबल नहीं होते। बस मेंटेनेंस मांगती है कि कोई वेट चीज़ आप इस पर ना छोड़ दो जिससे कि ये फूल जाए। टेक्नोलॉजी की दुनिया है भाई, सो इस टाइम पे मैं टेक्नोलॉजी यूज़ करना ज़्यादा पसंद करती हूँ। जब इतने ज़्यादा ग्रे क्लाउड्स होते हैं ना, तो मैं सबसे पहले एक बार ही अपना फ़ोन ज़रूर चेक करती हूँ वॉशिंग मशीन लगाने से पहले कि भाई आज का फोरकास्ट कहीं बारिश का तो नहीं है। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि भाई 24 डिग्री सेल्सियस तो टेम्परेचर है और आज का दिन पार्टली क्लाउडी है, बारिश नहीं है। और नेक्स्ट फोर डेज़ का वेदर रिपोर्ट है थंडर स्टॉर्म, जिसमें बारिश भी होने वाली है। सो बेटर है आज ही मशीन लगा लो और आज ही कपड़े ड्राई भी कर लो। MONSOON के टाइम में सबसे बड़ी दिक्कत होती है कपड़े सूखना, कोई भी वेट चीज़ सूखना। सो अगर कपड़े सूखते नहीं हैं तो उनमें कुछ अजीब सी स्मेल रह जाती है। So yeah this is one smart hack and tip that I want to give you. तो ये आपको बहुत हेल्प करेगी अगर आप भी कुछ इस तरीके का फेस कर रहे हो। इससे आपको अपने घर के अंदर तारें नहीं डालनी पड़ेंगी कपड़े सुखाने के लिए। बिना किचन के टिप्स के ये वीडियो कहाँ ख़त्म होगी, right? So monsoon tips kitchen के लिए क्या है are don't overload your grocery. जो आपकी एक महीने में ग्रॉसरी ख़त्म हो जाए उतनी ही लो और जो चीज़ें एक्सपायर होने वाली हैं उनको अपने आंखों के सामने रखो। इस तरीके से चीज़ों में कीड़े लगने का डर भी कम होगा और आपका काम भी कम हो जाएगा। अगर कीड़े लगते हैं तो छांटने का काम कम हो जाएगा। कीड़े तभी लगेंगे जब चीज़ ज़्यादा है और आप उस पर ध्यान नहीं दे पा रहे हो। नेक्स्ट हैक इज़ दैट आपका जो भी ओपन पैकेट है आप उसको एयर टाइट कंटेनर में डाल के रखिए, ओपन मत रखिए, चाहे आप उस पर क्लिप भी लगा के रख रहे हैं। मॉइस्चर कंटेंट ड्यूरिंग MONSOON इतना ज़्यादा होता है कि उससे कीड़े लगने का डर होता है, सो आप उसको एयर टाइट कंटेनर्स में ही रखिए। कंटेनर्स का प्रोडक्ट लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसा कि मैं आपको बता रही थी कि ग्रोसरी ओवरलोड मत कीजिए। सो नेक्स्ट हैक इज़ कि आप Small पैकेट्स लीजिए ड्यूरिंग मानसून्स। लाइक मैंने यहाँ पे आधे किलो की दाल का पैकेट लिया है एंड मोस्टली मैं MONSOON के टाइम में आधा आधा किलो के ही दालों के पैकेट लेती हूँ। जो पैकेट ख़त्म होता है next purchase is again half K G. So वो जल्दी ख़त्म भी होता है, उसमें कीड़े भी नहीं लगते। Small पैकेट्स के प्लस पॉइंट ये हैं कि आपको बड़े कंटेनर्स लेने की ज़रूरत नहीं। छोटा पैकेट है, बहुत जल्दी ख़त्म होगा। आजकल इंस्टेंट डिलीवरी का ऑप्शन हमारे पास हमेशा अवेलेबल रहता है। सो ज़्यादा ग्रोसरीज़ हमें स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है, हमें ज़्यादा स्टोरेज बॉक्सेस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, घर में चीज़ें कम रहेंगी। पुराने ज़माने में लोग ज़्यादा चीज़ें स्टोर करके रखते थे बिकॉज फैमिलीज़ बड़ी होती थी, अब उतनी ज़रूरत नहीं होती है। Moreover everything is at our disposal. Just phone उठाइए, ऑर्डर कीजिए and everything will be available at your door step. Even आपको बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं है। सो, इसीलिए मैं छोटी क्वांटिटी में ही घर पे चीज़ें रखती हूँ।
The next kitchen tip during monsoon is कि जब आप डेली यूज़ की चीज़ें रीफ़िल कर रहे हैं उनको हाफ़ ही फिल कीजिए। रीज़न बीइंग कि डेली यूज़ वाली बॉटल्स आपकी रोज़ रोज़ खुलेंगी, उनमें मॉइस्चर जाएगा और वो सोगी हो जाएंगी। जब आप बॉटल रीफ़िल कर रहे हैं आपको एक चीज़ ध्यान देनी है, अगर आपकी बॉटल सोगी हुई है, उसमें मॉइस्चर आया हुआ है, then take a new fresh bottle जिसमें कोई भी मॉइस्चर ना हो। Same goes for the masalas also. अगर आप मसाला फिल कर रहे हैं मसाला दानी में, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मैंने मसालास बहुत ही ज़्यादा कम क्वांटिटी में रखे हुए हैं, बिकॉज़ मैं जितने मसाला फिल करूँगी मॉइस्चर की वजह से वो उतने ही डैम्प से होते जाएंगे, उनमें उतनी फ्रेशनेस नहीं रहेगी। सो व्हाट आई डू कि जब ये मसाला ख़त्म हो जाते हैं इनकी कटोरी में वॉश करती हूँ, ड्राई करती हूँ and then I just refill it. So उससे मेरे मसालास फ्रेश रहते हैं। The next kitchen tip is जो हम मोस्टली इग्नोर कर देते हैं is to clean our fridge during monsoons. सिर्फ एक ओकेजन्स पे ही क्लीन नहीं करना होता है, MONSOON के टाइम पे भी क्लीन करना ज़रूरी है। उससे आपके खाना जो आप फ्रिज में स्टोर कर रहे हैं उसमें फंगस लगने का डर कम हो जाता है। And the other thing is again related to grocery. यहाँ पे जब मैं वेजिटेबल्स लेती हूँ मैं बहुत कम क्वांटिटी में लेती हूँ और वो मैं फ्रिज में स्टोर नहीं करती हूँ, वो मैं बाहर एक मैंने वेजिटेबल रैक रखा हुआ है खुली हवा में, वहाँ पे डालती हूँ। सो उनको मैं पॉलीथीन से ट्रांसफ़र करके इस टाइप के वेजिटेबल बैग्स में डाल देती हूँ सो दैट वो ब्रीदेबल रहें और उन पे जल्दी फंगस ना लगे। फ्रिज में रखने से क्या होता है कि ये मॉइस्चर में रहते हैं तो जल्दी फंगस पकड़ते हैं एंड जल्दी ख़राब भी हो जाते हैं, बट फ्रेश हवा में रखने से इनमें ज़्यादा मॉइस्चर नहीं आता है। जैसे कि आपने किसी सब्जी वाले के देखा होगा, वो कभी भी चीज़ें फ्रिज में नहीं रखता है अनलेस एंड अनटिल वो डेयरी की कोई चीज़ है। सो या वही चीज़ हमें घर पे भी करनी है ड्यूरिंग मानसून्स। ज़्यादा गर्मी हो तो आप ज़रूर चीज़ें फ्रिज में रखिए, बट मौसम जब अच्छा है तो आप ज़रूर उस मौसम का फ़ायदा उठाइए। ना MONSOON के टाइम कपड़े धोने थे तो हमने ऐप का इस्तेमाल कर लिया, राइट। अब इनको प्रेस करके भी तो रखना पड़ेगा, नहीं तो इनमें जो मॉइस्चर है उससे स्मेल आ जाएगी। और यहाँ पे हमें किस तरीके की प्रेस यूज़ करनी है, हमें स्टीम प्रेस यूज़ नहीं करनी है, हमें Dry Iron यूज़ करना है। ऑल्दो स्टीम आयरन में भी Dry Iron का ऑप्शन होता है जिसमें आप स्टीम वेंट्स बंद कर सकते हैं, बट मैं प्रेफर करती हूँ Dry Iron यूज़ करना। उससे कपड़ों पे आयरन करते हुए अगर कोई भी डैम्पनेस होती है तो वो पानी इवेपोरेट हो जाता है। सो मैं ज़्यादा प्रेफर करती हूँ Dry Iron. यहाँ पे जो प्रेस मैं यूज़ कर रही हूँ that is from Usha I think, and link नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा। बट आयरन करने से पहले इसका जो सोल प्लेट है वो हमें क्लीन करना पड़ेगा एंड इसकी बहुत ईजी क्विक टिप है, ये आपको शॉर्ट्स पे मिलेगी एंड बहुत ही ज़्यादा इजी है। विद इन सेकेंड्स आपकी प्रेस साफ़ हो जाएगी एंड आपको ज़्यादा स्क्रबिंग की भी ज़रूरत नहीं है। जब मैं प्रेस कर रही होती हूँ तब मैं अपने फ़ोन में कुछ ना कुछ लगा देती हूँ, कुछ ऑडियो बुक्स वगैरह लगा देती हूँ जो मैं सुनती रहती हूँ और अपना काम भी करती रहती हूँ। सो यहाँ पे इस वक्त तो मैं हनुमान चालीसा सुन रही हूँ। सो जो मेरा मन करता है उस टाइम कोई स्टोरी टेलिंग का होता है तो मैं वो लगा लेती हूँ, कुछ बुक रीडिंग का होता है, बुक लिसनिंग का होता है एक्चुअली नॉट रीडिंग, सो मैं वो भी लगा लेती हूँ। मैं घर में सारे कपड़े प्रेस नहीं करती हूँ, जो बाहर के कपड़े होते हैं, ऑफिस के या आने जाने के कपड़े होते हैं, वो सारे नीचे हमारे धोबी को जाते हैं, बट जो घर के नाइट सूट होते हैं basically inner wears and night suit होते हैं, चद्दर होती है एंड पिलो कवर्स होते हैं, वो सब मैं अपने घर में ही आयरन करती हूँ। The next important home tip is कि आप अपना सोफ़ा कवर्ड रखिए। जिस भी चीज़ से आपने अपना सोफ़ा कवर करना है आप उस चीज़ से कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बॉम्बे डाइंग की वाइट कॉटन बेड शीट्स जो होती हैं वो यूज़ की हुई हैं, सिंस मेरा सोफ़ा बहुत ज़्यादा लाइट कलर में है एंड जब आप बाहर से आते हैं या MONSOON के टाइम में आपके पैर गीले होते हैं, मिट्टी लगी होती है, तो आपके सोफ़े भी गंदे होने का डर होता है। एंड सोफ़े के हैंड रेस्ट पे मैंने एक खेस डाला हुआ है जो कि एज अ थ्रो काम करता है when I am watching a TV और रीडिंग अ बुक और समथिंग। एंड ये मैं आपको Table Cover दिखा रही हूँ जो गंदा हो चुका है। I do not need to dust it any more, just table cover मुझे उलट पुलट के लगाना है, वॉश करके रखना है एंड डस्टिंग की छुट्टी हो गई है बेसिकली। सो या ये चीज़ है और अब मैंने इसको उल्टा करके लगा दिया है जिससे मेरा काम कम हो गया एक्चुअली। ऑल्सो जब मैंने हाथ से चेक किया तो टेबल पे कोई भी मॉइस्चर नहीं है। सिंस Table Cover फैब्रिक का है, ब्रीदेबल है, हवा आर पार हो रही है, so wooden furniture centre table पे मेरा कोई भी मॉइस्चर नहीं है। The next home tip to counter the smell of monsoon dampness is to use scented candles or make your own scented candle with help of essential oils of your choice. यहाँ पे मैंने वही किया है द वेदर। आशा करती हूँ कि आपका भी MONSOON season इन 25 homemaking tips and tricks के साथ बहुत ही अच्छा जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, लाइक करना वीडियो को, कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी और आप क्या टिप्स एंड ट्रिक्स यूज़ करते हैं। सोशल मीडिया लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, please go and follow. Subscribe button के साथ नोटिफिकेशन बेल बटन है, उसमें ऑल नोटिफिकेशंस ऑन ज़रूर करना so that you get notified when I upload a video. See you in my next video.